दोस्तों आपने सुना होगा wifi calling. जी हाँ, wifi calling मोबाइल से कैसे करते हैं, किस तरह से करते हैं, वो कैसे एनेबल करना है, इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ। तो जाइए मत, पूरा वीडियो देखिए एंड तक। चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा गाइस मैंने आपको पहले ही बताया कि इस वीडियो में मैं आपको wifi calling क्या है और Redmi Note 8 Pro में उसको कैसे एनेबल करना है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर समझ लीजिए, समझिए आपका एक important call होने वाला है या आने वाला है या एक कॉन्फ्रेंस मीटिंग कॉल होने वाला है आपको मोबाइल से, और उसी वक्त आपका नेटवर्क बहुत कवरेज कम हो गया है और आपको दिक्कत होगी, वॉइस वगैरह क्लियरिटी नहीं आएगी या डिस्कनेक्ट होगा, आपको ये दिक्कत हो रही है तो tension मत लीजिए। जी हाँ, सिर्फ आपके घर में इसके लिए क्या चाहिए wifi calling enable करने के लिए, एक तो आपके पास वाईफाई कनेक्शन चाहिए। जी हाँ, एक रूटर जो वाईफाई आपका मोबाइल वो रूटर यानी कि जो इंटरनेट वाईफाई है उससे कनेक्टेड हो। ये देखिए मेरा कनेक्टेड है, यहाँ पर वाईफाई से मैंने कनेक्ट किया है ऑलरेडी मेरा। <clears throat> तो बस ये कनेक्शन होना चाहिए। और उसके बाद क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। सिम तो ज़रूर अंदर होना ही होना चाहिए मोबाइल में, कंपलसरी है, भले ही वाईफाई से आप कनेक्टेड हो बट सिम होना चाहिए। <clears throat> तो यहाँ पर अभी ये Redmi Note 8 Pro है, इसमें आपको wifi calling enable करना हो तो कैसे करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर आपको पहले सेटिंग्स में जाना है। ये देखिए अभी यहाँ पर ये देखिए आपको दिख रहा है SIM card and mobile networks. अभी ऊपर पहले देखिए सिर्फ वाईफाई का एक ही सिंबल दिख रहा है, अभी दूसरा सिंबल आ जाएगा जैसे मैं एनेबल कर दूंगा wifi calling. ये SIM card and mobile networks में मैं जाऊंगा, यहाँ पर दो सिम है, तो यहाँ पर आपका जो सिम है वो आप जिसमें आपको calling करना है वो आप सेलेक्ट कर लीजिए। मैं जियो को करूँगा। ये देखिए मैंने जैसे ही जियो को किया, यहाँ पर उसके सेटिंग्स है, सबसे लास्ट में नीचे आइए, यहाँ पर देखिए मेक कॉल्स यूजिंग वाईफाई दिख रहा है आपको, बस उसको आपको एनेबल कर देना है। ये मैंने एनेबल कर दिया, ये देखिए अभी यहाँ पर आ जाएगा। तो देखिए अभी मैं यहाँ पर ये चालू करने वाला हूँ, मैंने किया, ये देखिए ऊपर आ गया, जूम फोकस फोकस फोकस, ये देखिए दिख रहा है। ये देखिए यहाँ पर मैंने जैसे ही इसको ये मेक कॉल्स यूजिंग वाईफाई को एनेबल कर दिया, यहाँ पर ये सिंबल आ गया वाईफाई का, दिख रहा है आपको। तो अभी क्या करना है, बस इतना ही था। अभी वापस आपको आ जाना है और जिसको आपको कॉल लगाना है बस आप सिर्फ कॉल लगा दीजिए। बस मैं कॉल लगा देता हूँ जियो से। यहाँ पर देखिए अभी सिंबल आ जाएगा वो wifi calling का, ये देखिए आ गया। तो बस दोस्तों इतना ही था।
कि इसी तरह से आपको सिंपल सा wifi calling आपको करना है और अगर आपके पास नेटवर्क ना भी हो तो भी आप ज़बरदस्त crystal clear voice call कर सकते हो, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है या आपका कॉन कॉल आपको जो लेना था वो आप कर सकते हो इंटरनेट आपके वाईफाई के ज़रिए। जी हाँ, आपके वाईफाई के ज़रिए। तो यहाँ से आज से आप tension बिल्कुल भी मत लीजिए। अगर से आपको कोई दिक्कत हो, नेटवर्क प्रॉब्लम आ रही है तो वाईफाई से कनेक्ट कर लीजिए और wifi calling आप कर लीजिए। चाहो फिर आपके Redmi Note 8 Pro हो तो जैसा मैंने सेटिंग्स बताया वहाँ पर जाकर एनेबल कर लीजिए। दूसरा कोई भी मोबाइल है तो आपको अलग जगह पर मिल जाएगा। आप ज़रूर मुझे comments करना कि आपके पास कौन सा मोबाइल है, ताकि मैं आपको बता पाऊँ कि उसमें सेटिंग्स कहाँ पर मिलेंगे और कौन सा आप सिम यूज़ कर रहे हो, ताकि मैं बता पाऊँ कि वो सिम को वो service provider ने आपको आ, वो फंक्शन वो फीचर दिया है कि नहीं wifi calling के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट यही बात है कि आ, सबसे पहले आपको वाईफाई कनेक्ट करना है और वो सेटिंग्स ऑन कर देना है और बस ये दो ही करके आप calling कर सकते हो वाईफाई थ्रू बिना आपके signal के ज़रिए। तो कैसा लगा ये वीडियो आप ज़रूर मुझे comments में बताना। आपको पसंद आए तो एक लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना ज़रूर बॉस, ताकि मेरे नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मिले बिना कोई दिक्कत के। बेल आइकन बजा के ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। और जी हाँ, कुछ नया आपको लगा, कुछ आपको अलग से शेयर करना है, कुछ बताना है, कुछ पूछना है तो ज़रूर comments में आप पूछ सकते हो, वहाँ पर आपको तुरंत रिप्लाई मिलेगा मिस मेरे तरफ से। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, आज के लिए इतना ही था, इतना ही काफ़ी था। तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए, कुछ नया टेक न्यूज़ या ऐसे कुछ नए टिप्स और ट्रिक्स या सीक्रेट्स लेके। तो तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।